पिछले कुछ महीनों में सबसे बड़ा हफ्ता सर ग्लोबल मार्केट्स के लिए आने वाला है। फेड की पॉलिसी देख लीजिए, यूएस में सभी दिग्गज IT companies के नतीजे आएँगे और ढेरों नतीजे आने वाले हैं, डेटा भी कई सारा आने वाला है, सारा एक्शन एक ही हफ्ते में सर।
बिल्कुल दीप, और मेरे ख्याल से सबसे बिजी हफ्ता ये रहने वाला है, चाहे हमारे बाजारों के लिहाज से देखें या दुनिया भर के बाजारों के लिहाज से देखें। इवेंट्स भी हैं, रिजल्ट्स भी हैं, यानी कि मैक्रो फैक्टर्स भी हैं और माइक्रो फैक्टर्स भी। और एक तरफा बेहतरीन तेजी होने के बाद बाजार थोड़े से रुकते हुए भी नजर आ रहे हैं। सो I think मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन होगा इस हफ्ते का, वो होगा ये गुरुवार। और गुरुवार को न सिर्फ हमारे यहाँ मंथली एक्सपायरी है, बल्कि बुधवार देर रात अमेरिका में जो आपको फेड की मीटिंग है उसका असर आते हुए दिखेगा। अमेरिका में जो भी ग्रोथ के अनुमान आते दिखेंगे, उम्मीद यह है, उम्मीद क्या कहेंगे, आशंका यह है कि लगातार दूसरी तिमाही नेगेटिव ग्रोथ आ सकती है, जिसे ऑफिशियली आप रिसेशन कह सकते हैं। हालाँकि ये अनुमान होगा, लेकिन उस अनुमान के दम पर भी बाजार अपना एक्शन दिखाने की कोशिश करेंगे। तो इस हफ्ते काफी हद तक अब ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स का व्यू थोड़ा सा कॉशियस होने वाला है। और कॉशियस होने के पीछे वजह दीप यह है कि दुनिया भर के बाजारों में और हमारे बाजारों में एक तरफा तेजी होती हुई दिखी है। और एक तरफा तेजी होने के बाद अगर आप एक इवेंट हैवी हफ्ता में जा रहे हैं जहां पर मैक्रो और माइक्रो फैक्टर्स दोनों पर अगर काफी कुछ एक्शन होने वाला है, तो थोड़ा आपको <coughs> माफ कीजिएगा सावधानी रखने की जरूरत है। और सावधानी के लिहाज से अगर आप देखेंगे तो जाहिर सी बात है कि अमेरिका में भी बहुत कुछ हो, एक्शन होने वाला है और हमारे यहाँ भी रिजल्ट्स के लिहाज से बड़ा हफ्ता होने वाला है। निफ्टी की भी और वायदा कारोबार की भी ढेर सारी कंपनियां हैं जो अपने नतीजे पेश करेंगी और अमेरिका में भी इसी तरह का एक्शन रहने वाला है। तो मेरा ये समझना है कि यह हफ्ता ऐसा होगा दीप, जहां पर थोड़ा सा आपको इंट्राडे भी और स्पेशली ओवरनाइट थोड़ा सावधानी के साथ ट्रेड करना है। और ट्रेड लेते वक्त एक चीज जो ध्यान में रखनी है वो ये कि आपको परफेक्ट लेवल मिले वहीं पर ट्रेड इनिशिएट करना है, अंदाज से नहीं। दूसरी चीज ये कि ओवरनाइट पोजीशन को या तो कम से कम रखना है या फिर आपको हेजिंग के लिहाज से रखना है। तो ये दो चीजें इस हफ्ते की जबरदस्त है। तो हफ्ते की शुरुआत में आपको ऐसा लग सकता है कि मैं थोड़ा सावधान करने की कोशिश कर रहा हूं, और ये सावधान करने की कोशिश इस वजह से नहीं कि एसजीएक्स निफ्टी नीचे है। एसजीएक्स निफ्टी से तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, भले अगर एसजीएक्स निफ्टी चालीस पचास पॉइंट नीचे है तो कोई दिक्कत वाली बात वहां नहीं है। लेकिन आ, सावधानी सिर्फ इस वजह से है कि हम एक बड़े हफ्ते में जा रहे हैं, एक तरफा बढ़िया तेजी होने के बाद जा रहे हैं, ऐसे में खरीदना है लेकिन अपने लेवल से और अपने आ, अपने हिसाब से और पोजीशन को हेज करके करना है, ये ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। जी दीप।
हम्म, तो थोड़ी पोजीशन संभाल के रखनी है क्योंकि इतना इवेंट हैवी वीक है, तो उस लिहाज से अगर आप देखें तो ऑब्वियसली फिर वहां से परेशानी आ जाती है। एक बार मैं आपको बता भी देता हूं क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं इस हफ्ते जहां पर आपको रखनी है नजर। सबसे बड़ी तो ऑफकोर्स आपके लिए फेड की पॉलिसी है। 27 तारीख को पॉलिसी आने वाली है, यानी कि वेडनेसडे शाम को हमारे बाजार इस पर थर्सडे मॉर्निंग को रिएक्ट करते हुए दिखेंगे। अनुमान 80 परसेंट जानकार अनुमान लगा रहे हैं कि पौन परसेंट की आपको बढ़ोतरी दिखेगी। 20 परसेंट इस समय जानकार अनुमान लगा रहे हैं कि एक परसेंट तक की भी रेट हाइक हो सकती है। बट ज्यादातर बाजार में माना यही जा रहा है कि इस बार पौन परसेंट और फिर आने वाली इस साल की दो और पॉलिसीज में आधे आधे परसेंट से रेट्स बढ़ सकती हैं ताकि साल के अंत तक अमेरिका में रेट्स करीब साढ़े तीन परसेंट के हो जाएँगे। करंट लेवल से डबल हो सकते हैं अमेरिका के रेट्स। पर यूएस में ऑलरेडी ये प्राइसिंग हो चुका है, जिसने हमने देखा कि अमेरिकी दो हफ्ते एट परसेंट के नीचे, क्योंकि हाल ही में इन्फ्लेशन का जो दबाव बना हुआ था वो अब कम होते हुए दिख रहा है और इसका इंपैक्ट आने वाले समय में आपको आते हुए दिखेगा। तो इन्फ्लेशन के लिहाज से थोड़ी राहत आ रही है, डेटा में अभी रिफ्लेक्ट होने में समय लग सकता है, बट आने वाले डेटा में डेफिनेटली इस पर आपको इंपैक्ट दिखेगा। तो इसलिए शायद इस बार पौन परसेंट की बढ़ोतरी हो और उसके बाद फेड अपनी रेट हाइक्स की प्रक्रिया को थोड़ा कम कर सकती है। डॉलर इंडेक्स में भी हमने थोड़ी सुस्ती बनती हुई दिखी है, तो यहाँ से भी एक राहत आ रही है। हमारे रुपए पर भी आपको रखनी पड़ेगी नजर। 80 का लेवल तो दो बार रुपया पार कर ही चुका है, फिलहाल उसके नीचे ही होल्ड कर रहा है। देखते हैं वहां पर आपको कैसा एक्शन बनते हुए दिखेगा। सभी के सभी दिग्गज आईटी कंपनीज के नतीजे इसी हफ्ते आने वाले हैं, तो एप्पल ले लीजिए, माइक्रोसॉफ्ट ले लीजिए, मेटा ले लीजिए, अमेजॉन ले लीजिए, अल्फाबेट यानी कि जो गूगल की पेरेंट कंपनी है, इन सभी दिग्गज आईटी कंपनीज के नतीजे आएंगे। एंड ऑफकोर्स उसका रिएक्शन काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। अब तक जो आईटी के नतीजे आए हैं स्पेशली सोशल मीडिया कंपनीज के, वहां से डर यही बनते हुए दिख रहा है कि शायद एडवर्टाइजिंग ग्रोथ स्लो होती हुई दिख रही है और शायद उसका एक इंपैक्ट आपको जरूर आते हुए दिख सकता है। सप्लाई चेन की परेशानियां अब थोड़ी कम हो चुकी हैं, तो शायद वहां से एक राहत आ सकती है, बट इसका इंपैक्ट रहेगा। साथ ही एस एंड पी 500 की पौने दो सौ कंपनीज यानी कि वन थर्ड पूरी की पूरी लिस्ट के जो भी जितने भी नतीजे हैं वो भी आ, इस हफ्ते आपके लिए आते हुए दिखेंगे। तो बड़ा रिएक्शन आ सकता है डेटा के दम पर, पॉलिसी के दम पर, बट मोर इंपॉर्टेंटली क्योंकि फिलहाल बाजार का काफी बड़ा इंपैक्ट अर्निंग्स पर बना हुआ है, अर्निंग्स के लिहाज से आप देख सकते हैं कि सेंटिमेंट ऊपर या नीचे आपको होते हुए दिखेगा। इसके बाद ऑफकोर्स अमेरिका में क्यू टू जीडीपी का डेटा आने वाला है और ये काफी इंपॉर्टेंट है। पहला अनुमान आएगा जीडीपी का, दो अनुमान और फिर फाइनल डेटा आता है, तो पहला अनुमान आने वाला है क्यू टू जीडीपी का और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इससे पहले वाली तिमाही में हमने नेगेटिव ग्रोथ देखी थी और अगर लगातार दो तिमाही में नेगेटिव ग्रोथ आती है तो ये माना जाता है कि मंदी शुरू हो गई है। अब टेक्निकली डेटा के लिहाज से मंदी शुरू हो सकती है क्योंकि इस बार भी नेगेटिव ग्रोथ का अनुमान लगाया जा रहा है, पर क्या एक्चुअली में मंदी आई है ये देखना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये डेटा काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। यूएस में कंज्यूमर सेंटिमेंट डेटा आपके लिए आने वाला है, अगेन ये काफी इंपॉर्टेंट रहता है ये बताने के लिए कि आगे कंज्यूमर स्पेंडिंग कैसी रहेगी, क्योंकि यूएस की इकोनॉमी पूरी की पूरी कंज्यूमर बेस्ड इकोनॉमी है, कंजम्पशन इकोनॉमी है, तो वहां से भी इंपॉर्टेंट डेटा है। और ऑफकोर्स यूरोप का भी जीडीपी और इन्फ्लेशन डेटा आने वाला।